DHANBAD के ग्यारकुंड प्रखंड के पंचमुहली पंचायत के रहने वाली पैंसठ वर्षीय बुजुर्ग मुनेश्वरी देवी शरीर से लाचार हैं, लेकिन सिस्टम इनसे भी ज्यादा लाचार है। बता दें कि मुनेश्वरी देवी के पति को विधाता ने दो दशक पहले ही छीन लिया था और कोई संतान भी नहीं है। जब तक शरीर ने साथ दिया, दूसरों के घरों में बर्तन साफ कर अपना पेट भरती रही, अपने मिट्टी के घरौंदे में गुजर बसर करती रही, लेकिन चेहरे की झुर्रियां और बुढ़ापे की मजबूरियां अब मुनेश्वरी देवी पर भारी पड़ रही है। यहाँ तक कि मुनेश्वरी देवी सरकारी लाभ से भी कोसों दूर है। मुनेश्वरी देवी सरकारी बाबुओं और जनप्रतिनिधियों का खूब चक्कर लगाई, पर किसी को तरस नहीं आया। मुनेश्वरी देवी के पास रहने के लिए मिट्टी का अपना एक घर है, लेकिन वो भी टूट चुका है। हल्की बारिश होने पर भी मुनेश्वरी देवी रात जाग कर बिताती हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए भी पंचायत से लेकर प्रखंड तक गुहार लगाई, लेकिन हर जगह मायूसी ही मिली। पंचायत में जन वितरण प्रणाली की दुकान तो है, लेकिन मुनेश्वरी देवी जैसी असहाय लोगों के लिए अनाज उपलब्ध नहीं है, क्योंकि अब तक उनके नाम राशन कार्ड भी नहीं बना है। मुनेश्वरी देवी के पास आधार कार्ड तो है, लेकिन योजनाओं को हासिल करने का जुगाड़ तंत्र नहीं है। एक समाजसेवी की मदद से मुनेश्वरी देवी का छह महीने पहले वृद्धावस्था पेंशन तो चालू हुआ था, लेकिन पिछले चार माह से पेंशन की राशि उनके खाते तक नहीं पहुंची है। मुनेश्वरी देवी अपने घर से कोसों दूर इलाहाबाद बैंक का चक्कर सप्ताह में एक बार जरूर लगाती हैं कि शायद खाते में पेंशन की राशि आ गई हो।
है तो हम पैसा दिलक ही तो छे।
मुखिया का कहती है?
मुखिया कहे कि हम नहीं जानी। मुखिया कहे कि हम का करी, हम छे छाव तू अपन कर, सरकार ही तो तोर ना लिखल हो, कागजी हो तोर कागजी हो, सब कहे नहीं छै तो का करी।
और पेंशन?
पेंशन रुकल है साल भर से, तेन दरखास्त देली है तो ओहो ना आबै छै लिखते। दिन से खाना ना खैली है तब और का मांग के खा है ओकरा ही के धरा ही खिबा है और के खिबा आरे जीरा खिबा है जब बना तो दो रोटी तरकारी है, झूठ काहे बोली।
DHANBAD के उपायुक्त ए डोडे को जब इस बारे में बताया गया तो उन्होंने ग्यारह कुंड बीडीओ को अविलंब पेंशन चालू करने और योजनाओं का लाभ देने का आदेश दिया। साथ ही बीडीओ को आगाह भी किया गया कि अगर वृद्ध महिला की मौत होती है तो आप कसूरवार होंगे।
भुवनेश्वरी देवी जो है ऑलरेडी उनको पेंशन नहीं मिल रहा है। हम ऑलरेडी इंस्ट्रक्शन दे दिया है और बीडीओ को भी ऑलरेडी अभी बोल दिया मैंने, तो हम लोग भेज देंगे, उनको मदद कर देंगे।
पिछले दो दिनों से मुनेश्वरी देवी के घर में अनाज नहीं है, घर का चूल्हा भी ठंडा पड़ा है। ऐसे में दाने दाने को मोहताज मुनेश्वरी देवी भूखे पेट सोने को मजबूर हैं। जरा सोचिए, अगर मुनेश्वरी देवी की मौत भूख से होती है तो कौन जिम्मेदार होगा? क्या ये सरकारी अधिकारियों और सिस्टम की पोल खोलने के लिए काफी नहीं है? जबकि कुछ दिनों पहले ही राज्य में भूख से मौत हो चुकी है। Punjab Kesari Tv के लिए DHANBAD से नीरज कुमार की रिपोर्ट।